सभी स्टूडेंट आज आप लोगों के लिए मैं UPPSC द्वारा आयोजित RO/ARO और अन्य TIPETIVE EXAM के लिए इसमें से आने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। जो लोग पूरा वीडियो देखेंगे उन्हें सभी क्वेश्चन का जो है कि आंसर पता चलेगा और आपसे उम्मीद करते हैं कि आप पूरा वीडियो देखेंगे और कुछ प्रश्नों में आप लोगों को जो है कि व्याख्यात्मक रूप से भी आप लोगों को डिटेल में दिया जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं और TIPETIVE EXAM से संबंधित ही ज़्यादातर वीडियो रहेंगे, तो आप लोग जो है कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा जो है कि शेयर कीजिए और लाभ उठाएँ। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है, किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया है? ये प्रश्न कई बार आप लोग को जो है कि वीडियो में दिया गया है और उम्मीद करते हैं कि इसका आंसर आप लोग दे दिए होंगे। तो आइए इस क्वेश्चन का आंसर हम जो है कि आप लोग को कंफर्म करते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी सिक्सटी नाइन, उनहत्तरवां संविधान संशोधन। ये कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यानवे में, नाइनटीन नाइन्टी वन। अगला प्रश्न है, सिक्किम भारत का एक राज्य बना, बनाया गया था। सिक्किम को भारत का कब राज्य बनाया गया था? इस प्रश्न का सही उत्तर है कि छत्तीसवां संविधान संशोधन में इसको अलग राज्य बनाया गया था, लेकिन पैंतीसवें संविधान संशोधन में सह राज्य के रूप में इसको मान्यता दिया गया था। और ये कब किया गया था? ये बाईसवां स्टेट के रूप में जो है कि ये बना था, तो इसमें छत्तीसवां नहीं है, तो सह राज्य वाला मार देंगे आंसर पैंतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी उन्नीस सौ छप्पन में। लेकिन भाषाई आयोग पर राज्य पुनर्गठन आयोग के द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश से ये शुरुआत किया गया था। अगला प्रश्न है, किस जाति तथा जनजाति को अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति घोषित करने हेतु शक्ति संपन्न संवैधानिक प्राधिकारी है? शक्ति संपन्न प्राधिकारी कौन है? ये जो है कि विकल्प ए भारत का राष्ट्रपति है। संविधान में इसे तीन सौ इकतालीस के अंतर्गत दिया गया है, तीन सौ इकतालीस के अंतर्गत दिया गया है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को।
अगला प्रश्न है, निम्न क्षेत्रों में से किस एक में राज्य सरकार का स्थानीय इकाइयों पर नियंत्रण नहीं होता है? किस क्षेत्र पर स्थानीय स्थानीय इकाइयों पर नियंत्रण नहीं होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, नागरिकों की शिकायत। नागरिकों की शिकायत पर नियंत्रण नहीं होता है। अगला प्रश्न है, पंचायती राज की त्रिस्तरीय प्रणाली में आते हैं। ये तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा भी है और बलवंत राय मेहता समिति के आधार पर त्रिस्तरीय प्रणाली को लागू किया गया था। तो इसका पूछ रहा है कि क्रम क्या होगा, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, सबसे पहले तो ग्राम सभा आता है तो उसको ग्राम पंचायत बोलते हैं, उसके बाद से जो है कि क्षेत्र पंचायत आता है और फिर जिला परिषद आता है, यानी विकल्प डी सही होगा, विकल्प डी सही है। तो इस तरह से जो है कि क्षेत्र पंचायत यानी ग्राम पंचायत और ग्राम पंचायत, फिर उसके बाद से कई ग्रामों पंचायत को मिलाकर के एक क्षेत्र पंचायत बनता है और फिर जिला परिषद। तो इस तरह से जो है कि इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प डी सही है। अगला क्वेश्चन है, संविधान का बावनवां संविधान संशोधन संबंधित है, 52 अमेंडमेंट किससे संबंधित है? इस प्रश्न का सही उत्तर है, कौन सा सही उत्तर है? विकल्प सी सही है, दल बदल से है। ये दल बदल विधेयक कब आया था? 1985 में आया था और इसे दसवीं अनुसूची में डाला गया है कि जब कोई विजयी पार्टी के सदस्य दल बदल करते हैं तो उस नियम के तहत जो है कि बावनवां संविधान संशोधन किया गया था और ये 1985 में किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से दिनेश गोस्वामी समिति ने सिफारिश की थी। दिनेश गोस्वामी ने किस समिति की सिफारिश की थी? तो इन्होंने सिफारिश किया था लोकसभा में चुनाव के सरकारी निधियन की, यानी विकल्प सी सही है, लोकसभा में चुनाव के सरकारी निधियन की, यानी सरकारी धन का जो है कि कैसे जो है कि नियंत्रण किया जाए और कितना किया जाए, इस पर जो है कि इन्होंने जो है कि लोकसभा में चुनाव में सरकारी निधियन की सिफारिश की थी। अगला प्रश्न है, किस संविधान संशोधन द्वारा मतदाताओं की उम्र 21 से घटाकर 18 कर दी गई थी? ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया है और काफ़ी जो है कि छोटा प्रश्न है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी में किया गया था, 1989 में किया गया था। कब किया गया था? 1989 में किया गया था। निम्न में से कौन भारत में संघ राज्य संबंध से संबंधित नहीं है? संघ राज्य से पूछ रहा है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार से संबंधित नहीं है।
सरकारिया आयोग दिया है, राजमन्नार आयोग दिया है, इंद्रजीत गुप्ता समिति दिया है, पुंछी आयोग दिया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है, ये कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है इंद्रजीत गुप्ता समिति, जो है कि राज्य संघ राज्य से संबंधित नहीं है। विकल्प सी इंद्रजीत गुप्ता समिति नहीं है, बाकी सभी के सभी सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित इसमें से छांटना है। संस्था दिया है और स्थापना वर्ष दिया है। तो आप लोग जानते हैं, पहला दिया है केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो, जिसको सीबीआई कहा जाता है, इसका गठन उन्नीस में हुआ था, ये सही है। केंद्रीय सतर्कता आयोग सीबीसी, जिसे उन्नीस में स्थापित हुआ था। इसके बाद से भ्रष्टाचार निरोधक कानून 1988 में आया था, ये भी सही है। प्रवर्तन निदेशालय ये 1956 में आया था। तो ये प्रश्न के जितने भी जो है कि ऑप्शन दिए गए हैं सभी के सभी सही है। तो इस प्रश्न का सभी के सभी विकल्प सही है। तो इस प्रश्न को जो है कि यहाँ कोई ना कोई मिस्टेक देना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। तो इस प्रश्न के सभी विकल्प सही हैं, सभी सभी सही हैं, सभी सही हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कोको स्ट्रेट, कोको स्ट्रेट निम्नलिखित में से किन दो द्वीपों को अलग करता है? किन दो द्वीपों को अलग करता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, कोको द्वीप समूह को उत्तरी अंडमान से करता है। विकल्प सी जो है कि सही है। ये 10 डिग्री चैनल से जाता है, 10 डिग्री चैनल से इसको कोको द्वीप समूह को उत्तरी अंडमान से अलग करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित यहाँ बताना है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर देखिए, ग्रैंड चैनल निकोबार एवं सुमात्रा के मध्य है, ये सही है। और पूछा है सही नहीं है, आठ डिग्री चैनल ये कोको द्वीप समूह व मिनिकाय के मध्य है। अभी इसके पहले कोको वाल आया था तो वो जो है कि दस डिग्री पर है, ये आठ डिग्री पर दिया है तो ये गलत हो जाएगा। नौ डिग्री चैनल मिनिकाय और जो है कि लक्षद्वीप के मध्य पाक और पाक स्टेट तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो, मतलब कि गलत उत्तर क्या है? आठ डिग्री चैनल कोको द्वीप समूह से मिनिकाय के मध्य, यानी विकल्प बी जो है कि इसका आंसर होगा।
अगला प्रश्न है, पीर पंजाल पर्वत श्रेणी में स्थित दर्रा है। पीर पंजाल कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में है। और जो है कि इसमें कह रहा है कि स्थित दर्रा है पीर पंजाल पर्वत श्रेणी में स्थित दर्रा है। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी बनिहाल दर्रा। विकल्प बी बनिहाल दर्रा। माना दर्रा उत्तराखंड में है, शिपकिला हिमाचल प्रदेश में है और जोजिला ये भी जो है कि जम्मू कश्मीर में है, जास्कर श्रेणी में है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दर्रों का उत्तर से दक्षिण क्रम है। उत्तर से दक्षिण क्रम है। मेरा एक वीडियो भी पड़ा हुआ है केवल दर्रों पर और भारत के मैप के साथ पड़ा है, तो वहाँ से भी आप लोग उस प्रश्नों को देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दरों का उत्तर से दक्षिण क्रम है थालघाट, भोरघाट, पालघाट और सेनकोटा। ये जो है कि विकल्प डी सही है। थालघाट सबसे उत्तर में, उसके बाद से जो है कि भोरघाट, फिर पालघाट और लास्ट में सेनकोटा, यानी सबसे दक्षिण में जो दर्रा है वो सेनकोटा है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित चट्टानों में से किनमें जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं? किसमें जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं? इस प्रश्न को देखते हैं। तो इस प्रश्न में जो है कि किस प्रश्न, किस जो है कि चट्टान में नहीं पाए जाते हैं, तो ये दिया है, चट्टान का नाम दिया है और फिर इसके जो है कि जोड़ा बना करके दिया है कि कौन से है कौन से नहीं है इसके। तो आर्कियन क्रम की चट्टान, धारवाड़ क्रम की चट्टान है, कुडप्पा क्रम की चट्टान है, क्वाटरनरी क्रम की चट्टानें। तो इसमें जो है कि क्या हो जाएगा, पहले में जो है कि जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं आर्कियन क्रम में, और दूसरे धारवाड़ क्रम में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। तो इसको जो है कि प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी एक और दो। विकल्प बी एक और दो सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें सभी प्रमुख धात्विक खनिज पाए जाते हैं? सभी पूछ रहा है, सभी धात्विक, सभी प्रमुख धात्विक प्रमुख धात्विक खनिज पाए जाते हैं। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा धारवाड़ क्रम की चट्टानें। विकल्प ए धारवाड़ क्रम की चट्टानें में सभी प्रमुख धात्विक खनिज पाए जाते हैं। धात्विक खनिज किसमें पाए जाते हैं? धारवाड़ क्रम की चट्टानों में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों का पूर्व से पश्चिम की दिशा में सही क्रम बताना है। उधर दर्रे का पूछा था, यहाँ पर्वत श्रेणी का बताना है। तो पर्वत श्रेणी में सबसे जो है कि पूरब में कौन सा है? तो मैकाल है। उसके बाद और उसके पश्चिम आएंगे तो महादेव पहाड़ी, फिर राजपीपला पहाड़ी, यानी विकल्प डी सही है। इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प डी है। अगला प्रश्न है, रबर, महोगनी, आबनू, सिनकोना आदि वृक्ष उदाहरण है। ये जो है कि आप लोग वन जब पढ़े होंगे तो उसमें जो है कि इस प्रश्न को दिया गया है और इसमें जो है कि क्या है, ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन होते हैं। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन होते हैं। और एक होता है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन होता है। तो इस तरह से जो है कि जो है कि ये वन जो है कि हमेशा क्या रहते हैं, हरे भरे रहते हैं, या ये वन जो है कि सालों भर जो है कि हरे भरे रहते हैं, इसलिए उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन के नाम से जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित मिट्टियों में क्षारीय गुण वाली मृदा है। क्षारीय किस मिट्टी में क्षार होता है, इसके पास जो है कि को बताना है। तो ये मरुस्थलीय मिट्टी यानी मृदा में क्षार होता है, यानी विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है, दक्षिण की गंगा, दक्षिण की गंगा किस नदी को कहते हैं? दक्षिण की गंगा किस नदी को कहते हैं? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, गोदावरी नदी को। अगर जो है कि दक्षिण भारत की गंगा पूछता, दक्षिण भारत की गंगा तो कावेरी नदी होता। तो इस तरह से जो है कि देखिए, दक्षिण की गंगा कहेगा तो गोदावरी हो जाएगा, दक्षिण भारत की गंगा कहेगा तो कावेरी नदी हो जाएगी। तो इस तरह से इस प्रश्न का आंसर आप लोग दे सकते हैं। आगे के प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर 22 को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित बताना है। एक साइड में पक्षी विहार है, दूसरे में स्थान और राज्य है, तो इनको बताना है। तो केवलादेव घाना पक्षी विहार भरतपुर राजस्थान में है, ये सही है। रंगाथीटू ये जो है कि पक्षी विहार ये थाटेकड़ केरल दिया है, जो गलत है। ये कहाँ होगा? ये कर्नाटक में है। बाकी बेदा, बेदाथ, बेदाथ गंग बेथांगल पक्षी विहार चेंगलपट तमिलनाडु में है, चेंगलपट्टू तमिलनाडु में है। नेलापट्टू पक्षी विहार नेल्लौर आंध्र प्रदेश में है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी, विकल्प बी रंगाथीटू पक्षी विहार थटेकड़ केरल। और ये जो है कि गलत है, सही सुमेलित अगर होगा तो आप लोग जो है कि इसको कर्नाटक मान देंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से खरीफ की फसल, खरीफ की फसल देखिए फसल कितने प्रकार की होती है? तो फसल तीन प्रकार की मुख्य तौर से होती है, रबी की फसल, खरीफ की फसल और जायद की फसल। तो जो फसल ये खरीफ का पूछा है, जून जुलाई में बोई जाती है और अक्टूबर नवंबर के पहले काट ली जाती है, वो खरीफ की फसल होती है। रबी की फसल नवंबर, अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च में, मार्च अप्रैल में काट ली जाती है। और इसी तरह से जो है कि तो इसमें देखिए मटर चना गे मटर गेहूँ चना ये रबी की फसल है और बच गया ये ए विकल्प कपास। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ए कपास। अगला प्रश्न है, दुर्गापुर इस्पात संयंत्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? ये लौह इस्पात केंद्र है, ये किस देश के सहयोग से किया गया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ब्रिटेन। ब्रिटेन जो है कि इसका जो है कि चार लौह इस्पात संयंत्र स्थापित किया गया था, जिसमें जो है कि ब्रिटेन के सहयोग से दुर्गापुर और जो है कि राउरकेला जर्मनी के सहयोग से जो उड़ीसा में है, और उसके बाद से जो है कि आपका जो है कि भिलाई में है, ये जो है कि रूस के सहयोग से, और बोकारो में है वो भी रूस के सहयोग से। तो यानी दो रूस के सहयोग से, राज्य जो है कि राउरकेला को राज बोल लीजिए तो राज यानी राउरकेला जर्मनी के सहयोग से, भीरू बी अब बो बोरू कर देंगे तो ये बोकारो रूस से, भिलाई रूस से, और दुर्गापुर जो है कि दू डूबी कर देंगे तो ये जो है कि ब्रिटेन के सहयोग से हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल है। शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल कौन सा है? तो इसमें देखिए ये सभी के सभी, जैसे थार हो गया, अटाकामा हो गया, कालाहारी हो गया, ये मरुस्थल क्या है जो है कि ये जो है कि उष्णकटिबंधीय है। पेंटागोनिया का मरुस्थल जो है कि विकल्प ए, ये क्या है, शीतोष्ण कटिबंधीय है। अगला प्रश्न है, कह रहा है निम्नलिखित घास के मैदान सूची एक को सूची दो को सुमेलित कीजिए। ये जो है कि विकल्प दिया गया है, इसको जो है कि मिलाना है। जैसे दिया गया है प्रेयरी है, पंपास है, स्टेपीज है, वेल्ड है। तो सबको पता है कि वेल्ड एक घास का मैदान है, ये कहाँ पर पड़ता है, दक्षिण अफ्रीका में पड़ता है, यानी डी का थ्री। तो डी का थ्री पड़ता है और उसके बाद से जो है कि तो डी का थ्री इसमें देखिए तो केवल एक ही विकल्प में आ रहा है, तो बाकी मिलाए या न मिलाए तो भी सही हो जाएगा। लेकिन प्रेयरी कहाँ पड़ेगा आपका, प्रेयरी उत्तरी अमेरिका में पड़ता है। और पंपास कहाँ पड़ता है, तो अर्जेंटीना में पड़ता है। स्टेपीज यूरोप में पड़ता है। तो इस तरह से आप जो है कि प्रेयरी भी अगर सिंगल पूछेगा तो ये उत्तरी अमेरिका याद रखिएगा, पंपास अर्जेंटीना में है, स्टेपीज यूरोप में है, वेल्ड जो है कि दक्षिण अफ्रीका में है। तो इस तरह से जो है कि प्रश्नों को आप लोग जो है कि सॉल्व कर लेंगे। विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से स्थल रुद्ध देश है। स्थल रुद्ध देश के बारे में पूछ रहा है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा चाड, विकल्प सी चाड। बाकी सभी देश जो है कि समुद्र से कहीं न कहीं से टच में है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। सही सुमेलित को बताना है, बाकी एक गलत है, सब सही है, सब सही है, एक गलत है, उसी को बताना है। जॉर्डन की राजधानी अम्मान होती है, किर्गिस्तान की बिश्केक होती है, और जो है कि इसका मंगोलिया का उलन बटोर होता है, यमन का होता है सनाइना होता है, जो कि दुशांबे दिया है, गलत है। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प डी, यमन दुशांबे, ये सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अफ्रीकी महाद्वीप में स्थित नहीं है? अफ्रीका महाद्वीप में कौन स्थित नहीं है? तो ये सभी के सभी हैं, गैबन है, गिनी है और गिनी बिसाऊ है और गुयाना ये नहीं है, ये जो है कि दक्षिण अमेरिका में स्थित है। ये एक द्वीप है, द्वीप छोटे छोटे द्वीप है होते हैं, जिस वेस्ट इंडीज़ की क्रिकेट टीम है तो वहाँ के भी कई खिलाड़ी हैं। तो ये जो है गुयाना दक्षिण अमेरिका में है। अगला प्रश्न है, ओंगे जनजाति पाई जाती है। ओंगे जनजाति कहाँ पाई जाती है? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, अंडमान द्वीप समूह में। ओंगे जनजाति कहाँ पाई जाती है? अंडमान द्वीप समूह में। अगला प्रश्न है, केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? केंद्रीय केंद्रीय शुष्क भूमि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, हैदराबाद। हैदराबाद अब कहाँ पर हो गया है? तेलंगाना की राजधानी हो गई है और आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है। तो पहले दोनों का एक ही राजधानी था, लेकिन अब जो है कि हैदराबाद, आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती बन रही है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय शुष्क भूमि, ये तो ये हो गया प्रश्न। आगे अगला प्रश्न है, ब्राजील के कहवा बागानों को क्या कहा जाता है? ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया है, तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। ब्राजील के कहवा बागानों को क्या कहा जाता है? इसका उत्तर होगा फजेंडा। फजेंडा विकल्प ए, फजेंडा। अगला प्रश्न है, विश्वसनीय प्रतिभूतियों से तात्पर्य है। विश्वसनीय प्रतिभूतियों से तात्पर्य क्या है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऐसे शेयर जिन पर लगातार ऊंची दर पर का लाभ हो, विकल्प डी सही है। ऐसे शेयर जिन पर लगातार ऊंची दर का लाभ हो, ऐसे शेयर को शेयर को विश्वसनीय प्रतिभूतियों कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों में से कौन सा कथन असत्य पूछ रहा है? सत्य नहीं पूछ रहा है, असत्य पूछ रहा है। तो विदेशों से शुद्ध आय सभी संबंधी आंकड़े रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया तैयार करता है, सही है। भारत में पंचवर्षीय योजनाएं पूर्व सोवियत संघ के नियोजन पद्धति से पंचवर्षीय योजना सोवियत संघ से लिया गया है। ब्रिटिश सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ चौवालीस में नियोजन एवं विकास विभाग की स्थापना की, जिसके अध्यक्ष सर आर्देशियर दलाल हैं, ये भी सही है। तो इस प्रश्न का सही जो है कि जो है कि इस प्रश्न का सही उत्तर होगा यानी गलत। दादा भाई नौरोजी को भारत के आधुनिक नियोजन का प्रणेता कहा जाता है, जो गलत है। आधुनिक नियोजन के प्रणेता कौन थे? जो है कि एम विश्वेश्वरैया थे। विश्वेश्वरैया थे जो है कि आधुनिक नियोजन के प्रणेता। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? यहाँ पर भी पूछा है सत्य नहीं है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, भारत में जो है कि सेज अधिनियम एक अप्रैल 2005 से प्रभावी हुआ, जो गलत है। ये कब हुआ था? 2006 से हुआ था और 2000 में जो है कि ये पास किया गया था, यह अधिनियम लाया गया था और 2006 से प्रभावी हुआ था। तो अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न कथनों में से अगला है, बैंकिंग लोकपाल योजना का शुभारंभ हुआ था। बैंकिंग लोकपाल का शुभारंभ हुआ था। इस प्रश्न का सही उत्तर है 14 जून उन्नीस सौ पंचानवे, विकल्प ए 14 जून उन्नीस सौ पंचानवे। जब कुल उत्पाद स्थिर होता है तो सीमांत उत्पादन क्या होगा? सीमांत उत्पादन क्या होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी जीरो होगा। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन सत्य नहीं है? इस प्रश्न का सही जो है कि विकल्प होगा विकल्प डी, ये सही नहीं है, बाकी सब सही है। आयात की प्रक्रिया इंडेंट से आरंभ होती है। साख पत्र को लेटर ऑफ क्रेडिट आयातकर्ता द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। एंटी एंट्री पोर्ट व्यापार पुनः निर्यात के लिए मंगाई गई वस्तुओं के संदर्भ में होता है और ड्यूटी ड्रॉबैक बैंक से आशय निर्यातकों को निर्यात शुल्क की वापसी से है, ये गलत है। अगला प्रश्न है, एक देश अपनी मुद्रा के अवमूल्यन का सहारा लेता है। एक देश अपनी मुद्रा के अवमूल्यन का सहारा लेता है, किस लिए लेता है? व्यापार शेष को सुधारने हेतु। विकल्प ए, व्यापार शेष को सुधारने हेतु। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य पूछ रहा है? सभी सत्य होंगे, केवल एक असत्य होगा। इस प्रश्न का सही उत्तर जो है कि क्या हो जाएगा? विकल्प सी, चक्रीय निर्धन अधिकांश समय धनी रहते हैं एवं यदा कदा निर्धन रहते हैं, ये जो है कि सही नहीं है, बाकी सभी के सभी जो है कि विकल्प सही हैं। निम्न में से कौन सा एक मुद्रा के अवमूल्यन का प्रभाव नहीं है? प्रभाव पूछ रहा है यहाँ पर, तो इस प्रश्न का सही उत्तर जो है कि क्या होगा? इससे आयातकर्ता देश में मुद्रा अवस्फीति होती है। विकल्प बी, ये जो है कि क्या है, अवमूल्यन का प्रभाव नहीं पड़ता है, बाकी सब पर प्रभाव पड़ता है। अगला है, भारत सरकार द्वारा घोषित एबीसी सूचकांक संबंधित है। एबीसी सूचकांक स्वास्थ्य से संबंधित है, विकल्प ए स्वास्थ्य से संबंधित है। अगला है, विश्व व्यापार संगठन के अंतर्गत कृषि पर समझौते के प्रमुख तीन स्तंभों में निम्नांकित में से कौन एक शामिल नहीं है? कौन एक शामिल नहीं है?
तो इस प्रश्न का सही उत्तर है डंपिंग रोधी प्रतिरोध प्रतिपूरक चुंगिया, विकल्प डी डंपिंग रोधी व प्रतिपूरक चुंगिया। अगला प्रश्न है, किन परिस्थितियों में पूंजीगत लाभ संभव है? किन परिस्थितियों में पूंजीगत लाभ संभव है? तो इसमें जो है कि तीन जो है कि कथन है और उसको जो है कि सही कूट लगाना है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो और तीन, यानी जब किसी उत्पाद के विक्रय में वृद्धि हो, ये जो है कि पूंजीगत लाभ जो है कि इसमें जो है कि संभव है। और जब किसी संपत्ति के मूल्य में प्राकृतिक वृद्धि हो, और तीसरा कह रहा है जब आप कोई रत्न खरीदे और उसकी लोकप्रियता बढ़ने के कारण उसके मूल्य में वृद्धि हो, तो यानी दो और तीन सही है, केवल दो और तीन है। जब किसी उत्पाद से विक्रय में वृद्धि हो तो इससे पूंजीगत लाभ जो है कि संभव कम होता है या न के बराबर होता है। तो केवल विकल्प दो और तीन सही है, विकल्प सी सही है, विकल्प सी सही है, दो और तीन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, the rise and growth of economic nationalism in India पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक कौन है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी पार्थ, ये जो है कि इस प्रश्न का सही उत्तर है बिपिन चंद्रा, विकल्प ए बिपिन चंद्रा। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम की नई परिभाषा के अनुसार एक करोड़ से कम निवेश और पाँच करोड़ से कम टर्नओवर वाला उद्योग की श्रेणी में आएगा। ये दोनों बात कर दिया है कि जिसमें जो है कि निवेश कितना किया गया हो, एक करोड़ से कम, और टर्नओवर यानी उसकी उत्पादकता कितनी हो रही है, पाँच करोड़ से कम। इस प्रश्न का सही उत्तर है सूक्ष्म उद्योग, विकल्प सी सूक्ष्म उद्योग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संगठनों में से कौन उत्तर प्रदेश में उद्यमियों को उद्योग एवं उद्यम लगाने हेतु आर्थिक सहायता प्रदान करता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए उत्तर प्रदेश राज्य वित्त निगम, उत्तर प्रदेश राज्य वित्त निगम करता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित पूछ रहा है, ये पंचवर्षीय योजना से संबंधित है और पंचवर्षीय योजना है जो है कि समाप्त कर दिया गया है। तो समाप्त कर दिया गया है। तो देखिए इसमें जो है कि विकल्प डी में दिख रहा है, प्रथम पंचवर्षीय योजना का शुभारंभ एक जून उन्नीस सौ बावन को किया गया था, ये गलत है और इनके जगह पर क्या होना चाहिए, एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से शुरू किया गया है। हेराल्ड डोमर मॉडल प्रथम पंचवर्षीय योजना, नेहरू महालनोबिस द्वितीय पंचवर्षीय योजना, डीपी धर पांचवी पंचवर्षीय योजना से संबंधित थे। अगला प्रश्न है, आप देखिए कह रहा है विक्रेता का बाजार वह है जहां विक्रेता यानी विक्रेता क्या होंगे, अधिक होंगे और क्रेता कम होंगे, यानी क्या हो जाएगा, मांग की मांग से पूर्ति अधिक होगी, यानी लोगों के मांग कम होगी और पूर्ति कम होगी। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी, बी मांग से पूर्ति अधिक है, मांग से पूर्ति अधिक होती है। अगला प्रश्न देखिए, ये प्रश्न पुराना है, अब तो नहीं पूछा जा, जा रहा है, न पूछने के जाने की संभावना है। केंद्रीय बजट 2021-22 के अनुसार मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्कों की योजना के तहत आगामी तीन वर्षों में कितने टेक्सटाइल पार्क स्थापित किए जाने हैं? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सेवन, विकल्प सी सेवन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सेवन। तो इस तरह से जो है कि आप लोगों के सभी प्रश्न को जो है कि सॉल्व करा दिया गया है और आप लोग को ऐसे ही वीडियो किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से संबंधित आप लोग को उपलब्ध होते रहेंगे। तो आप लोग इसे जो है कि आप लोग अधिक से अधिक जो है कि शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। आगे आप लोग को जो है कि अभी बिहार दारोगा से लेकर के बिहार शिक्षक और यहाँ पर जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होंगे उनके लिए जो है कि मैथ, रीजनिंग और GS का ही पोर्शन आप लोगों को दिया जाएगा। धन्यवाद।